नमस्षकार साल 2024 में है हम और आप साल 2024 में बहुत कुछ होने वाला है साल 2024 में कुछ दिनों के बाद करह अपनी चार बदलने वाले हैं गरहों के सेनापति मंगल और पुद्ध इस लाइन में खड़े हुए हैं अपनी चार बदलने के लिए 2024 की जनवरी में धनु राशी में इन दोनों ग्रहों की युद्धी होने वाली यानि ये दोनों ग्रह एक साथ हो जाएंगे 28 दिसंबर को मंगल धनु राशी में गोचर कर चुके हैं 2023 की और 42 दिनों तक यहां पर विराजमान रहेंगे और बुद्ध 18 जनवरी को इसी राशी में प्रवेश करेंगे तो यानि 19 जनवरी से 2024 तक दोनों ग्रहों का मिलन होगा 19 जनवरी से पांच परवरी तक दोनों ग्रह साथ करेंगे और चार राशी वालों को इसका प्रभाव बहुत अच्छा रेखने को मिलेगा और ये चार राशी कौन है इन पर क्या रिजल्ट मिलने वाले है जो बहुत खास रहेगा ये जानकारी चंद राशी और नाव राशी पर आधारित रहेगी तो आप ऐसा कह सकते हैं चार राशी का गोल्डन टाइम शुरू हो जाएगा कुछी दिनों में पहली राशी है मेश राशी मेश राशी के जातकों के लिए बुद्ध और मंगल की युद्धी शुब्र साबित होने वाली है ववाहिक जियून बहुत अच्छा रहेगा सफलता के योग बनेंगे इंकम बनेंगी और प्रदोनती होगी नौकरी और वैपार में वैपार भी बहुत अच्छा चलेगा सिंग राशी बुद्ध और मंगल का मिलन सिंग राशी वाले जातकों के लिए शुब रहेगा प्रेम संबन्द मजबूत रहेंगे वैवाहिक जियून में खुशाली रहेगी परिवार के साथ समय वतीत करेंगे चात्रों के लिए समय बहुत अच्छा है मितन नाशी मितन नाशी की जातकों के लिए निवेश से फायदा होगा पुरानी इंवेश्मेंट डबल हो जाएंगी वैवाहिक जिवन लव लाइफ में सबब बहुत अच्छा है कारोबार में लाब होगा सेहत में सुधार होगा भाई भेहन के साथ रिष्टे बहुत बेहतरीन होगे मकर राशी मकर राशी के लिए जीवन में खुशाली आएगी करियर में कारोबार में लाव है बागे का साथ है कारोबार को आप एक विशेश दिशा की तरफ ले जा सकते हैं आपके आमदनी के नए रास्ते भी खुलेंगे खर्श थोड़े से बढ़ रहे हैं तो ये रहेगा चार राशी वालों के लिए आगे आने वाले समय का हाथ तो ये चार राशी वाले आईश करें आप भी आईश कर सकते हैं खुश रही है प्रसंद रही है और किसी भी प्रकार की जोतिशी है हेल्प के लिए आप दिएके नम्बरों के संपर कर सकते हैं नमस्कार